इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं एक्सेल में सबसे ज़्यादा यूज़ किए जाने वाले फार्मूले इफ़ के बारे में। देखिए, जहां हम बात करते हैं फार्मूले की तो वो हमारे काम को और भी ज़्यादा सरल बनाने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। इफ़ जो है वो एक लॉजिकल फंक्शन है, जहाँ पे अगर मगर जैसे शब्द इस्तेमाल होते हैं तो वहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है इफ़ को। इफ़ को समझने से पहले आपको एक छोटी सी टेबल समझनी होगी जो मैंने यहाँ पे बनाई है। यहाँ पे कुछ आइकन्स लगे हैं, कुछ सिंबल्स हैं और इनका मतलब अगर आप समझ जाएंगे तो IF Formula आपके लिए और भी ज़्यादा सरल हो जाएगा। सो, यहाँ आप देख रहे हैं कि मैंने ऊपर एक टेबल बनाई है जिसमें मैंने टेबल ए और टेबल बी रखे हैं और उसके बीच में मैंने कुछ साइन लगाए हैं। अब इन साइन का क्या मतलब है ये हम नीचे यहाँ पे हम समझ लेते हैं। सो, पहला जो साइन है उसका मतलब है इक्वल, यानी अगर यहाँ पे दो फिगर्स के बीच में इक्वल साइन लगा है तो इसका मतलब ये है कि दो, दोनों फिगर हैं वो एक दूसरे के बिल्कुल बराबर हैं। अगर यहाँ पे दूसरा जो साइन आप देख रहे हैं जिसका मतलब है ग्रेटर देन, सो अगर ये कहीं पे लगा है, जैसे इस, ये कॉलम ए और कॉलम बी के बीच में लगा है, सो जो कॉलम ए है यानी जहाँ पे ये जो ग्रेटर देन वाला साइन है जिस तरफ खुला हुआ है वो संख्या बड़ी है दूसरी संख्या से। सो ये बिल्कुल क्लियर है, जहां पर ये खुला हुआ है वो समझ लीजिए उस तरफ की जो संख्या बड़ी होगी और दूसरी तरफ की संख्या छोटी होगी। इस तरीके से जो तीसरा साइन है वो है लेस देन का। अब यहाँ पर भी वही बात आती है कि जहाँ पर ये जो साइन है वो बंद है, जहाँ पे तीर का जो निशान है, जहाँ पे दोनों जो लाइन है वो मिल रही हैं, वो संख्या छोटी होगी जहाँ पर वो हिस्सा खुला होगा उससे। सो ये साइन जो है इसे हम कहते हैं लेस देन। अगला जो ऑप्शन आता है वो है हमारे पास ग्रेटर देन और इक्वल का। सो ये साइन जहाँ भी लगा होगा तो उसका मतलब ये होगा कि अगर मान लीजिए हम इसको यहाँ पे लगा देते हैं, सो इसका मतलब ये होगा कि ये संख्या या तो इसके बराबर भी हो सकती है, या तो ये 99 भी हो सकती है और या फिर ये इससे बड़ी भी हो सकती है। इसी तरह से अगर ये साइन यहाँ पे लगा है तो इसका मतलब ये है कि ये जो संख्या इधर वाली है वो या तो इससे छोटी भी हो सकती है या फिर इसके बराबर भी हो सकती है, यानी ये 101 से छोटी भी हो सकती है या फिर 101 के बराबर भी हो सकती है। सो ये पांचों चीज़ें आप समझ गए होंगे। अब बात कर लेते हैं इफ़ की कि इफ़ कैसे काम करता है। मान लीजिए यहाँ पे एक लिस्ट बनी है और इस लिस्ट में कुछ नाम लिखे हैं और एज लिखी है, तो यहाँ पे हमें लिस्ट में कुछ छांटना है। जैसे मान लीजिए इस सेल में एक डेटा हमें लिखना है कि जो 30 साल से कम के लोग हैं वो अंडर एज हों और जो 30 साल से ऊपर के लोग हों वो ओवर एज हो जाएं। सो ये एक बार में हम कैसे छांटेंगे वो हम समझ लेते हैं। देखो IF function बहुत ही आसानी से लगाया जा सकता है और उसको लगाने का तरीका ये, कोई भी फार्मूला जब आप लिख रहे हैं तो आपको सबसे पहले लगाना है बराबर का निशान, उसके बाद में उस फार्मूले का नाम टाइप हम करते हैं। तो यहाँ पे हमने इफ़ को लिखा, यहाँ पे आप डबल क्लिक करेंगे तो देखिए पूरा उसका सिंटैक्स आ जाएगा। अब सबसे पहले यहाँ पे लिखा हुआ है लॉजिकल टेस्ट। लॉजिकल टेस्ट क्या कहता है कि भाई क्या आप टेस्ट करना चाहते हैं, हमें क्या देखना है। सो हमें क्या देखना है, हमें देखना है इस सेल को। ये सेल हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। अब ये सेल अगर छोटा है यानी 30 से छोटा है तो छोटे के लिए क्या लगाएंगे, ये वाला सेल अगर छोटा है तो हम यहाँ पे लगाएंगे लेस देन का और यहाँ पे लिखेंगे 30। ठीक है, तो पहला टेस्ट हमारा क्लियर हो गया। अब इसमें हम एक चीज़ और कर सकते हैं, अगर 30 है और 30 से छोटा है सो यहाँ पे ये इस तरह से आ जाएगा 30 और 30 से छोटा होगा अगर कौन सा सेल, F2। सो क्या सबसे पहले क्या प्रिंट करेगा, यहाँ पे प्रिंट करेगा अंडर एज। सो इसको लिखने के लिए हम सबसे पहले यहाँ पे लगाएंगे कॉमा, उसके बाद में डबल कोटेशन मार्क टाइप करेंगे और यहाँ पे हम लिखेंगे अंडर एज, उसके बाद डबल कोटेशन को बंद कर देंगे। सो ये फॉर्मूला पहली बार में इतना ही काम करेगा कि जो वैल्यू यहाँ इस सेल में 30 होगी या 30 से छोटी होगी वहाँ पे अंडर एज दिखाएगा, और अगर इसके अलावा और कोई चीज़ आती है तो वहाँ पे दिखा देगा इसको ओवर एज या पास। ठीक है, इसको ब्रैकेट दोबारा से बंद करेंगे। अब देखिए यहाँ पे पूरा फॉर्मूला मैंने क्या टाइप किया है, यहाँ पे सबसे पहले हमने बराबर का निशान लगाया, उसके बाद इफ टाइप किया, ब्रैकेट को ओपन किया, फिर F2 type किया क्योंकि ये फॉर्मूला हम लगा रहे हैं F2 के लिए चेक करने के लिए। उसके बाद हमने यहाँ पे लगाया लेस देन और इक्वल टू का साइन, उसके बाद लिखा कि किस वैल्यू से चेक करना है, 30 से, और इसके बाद हमने यहाँ पे कॉमा लगाया, फिर डबल कोटेशन मार्क में हमने टाइप किया कि चेक करने के बाद रिजल्ट क्या आएगा। सो यहाँ पे अगर ये कंडीशन अप्लाई होती है तो रिजल्ट आएगा ये, और ये कंडीशन अप्लाई नहीं होती है तो रिजल्ट आएगा पास। इसके बाद सिंपल इसको एंटर करते हैं। सो यहाँ पे क्या दिखा रहा है, क्योंकि ये 30 है तो अंडर एज आ रहा है, इसको पकड़ के नीचे तक हम खींच देंगे। तो अब देखिए जो 30 से छोटे वाले हैं या तो 30 के बराबर हैं वहाँ पे अंडर एज आएगा, और जो 30 से ऊपर के हैं वहाँ पे क्या आएगा, पास। यहाँ पे देखिए सब जगह पास आ रहा है, जो 40 है वो पास है, 29 अंडर एज है, और ये देखिए थर्टी नाइन पास है। सो यहाँ पे आप देखेंगे जो हमारी पूरी टेबल है वो एक बार में ही इफ फॉर्मूले की सहायता से हमने वहाँ पे जो रिजल्ट है वो प्राप्त कर लिया है।
आपको भी इसी तरह से एक्सपर्ट बनना है तो हमारे वेबसाइट PCSkill dot in को ज़रूर विजिट करना। बहुत सारे कोर्सेज यहाँ पे दिए गए हैं विद ISO सर्टिफाइड, हिंदी में है, बहुत सरल भाषा में है, आपको बहुत अच्छे से सारी चीज़ें समझ में आने वाली हैं। या फिर अगर घर पे बिना इंटरनेट के देखना हो तो हमारी Pendrive Courses को ज़रूर ऑर्डर करना। और इसी तरह के वीडियोज़ अगर आपको और भी चाहिए तो इस चैनल को ज़रूर subscribe करना।